नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी टीईटी 2021 के रिजल्ट के बारे में। यूपी टीईटी 2021 के रिजल्ट, इसके अलावा Answer key को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि यूपी टीईटी 2021 की जो Answer key आनी थी वो 23 फरवरी को, मतलब कि परसों, और आपका जो परिणाम जारी होना था 25 फरवरी यानी कि आज की तारीख में जारी होना था। तो जैसे 23 तारीख निकल गई वैसी 25 तारीख भी निकलती जा रही है। ना तो रिजल्ट आया, ना ही Answer key आ रही है और ना ही इनके आने की अब कोई जानकारी निकल पा रही है। ऐसे में रिजल्ट को लेकर नई तारीखों के बारे में जानकारी निकल कर आ रही है कि किस तारीख को आपका रिजल्ट जारी होगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यूपी टीईटी 2021 के अंदर कितने नंबर और बढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी को बताया गया था कि पीएनपी सचिव से लगातार इसके संबंध में जानकारी लेने का प्रयास किया गया। उन्होंने सभी क्वेश्चंस के बारे में तो जानकारी नहीं मिली, लेकिन कई अधिकारियों से पूछने पर जानकारी मिली कि यहाँ पे यूपी टीईटी 2021 के अंदर 2017 के तीन क्वेश्चनों को लेकर जो सहमति बनी है, लेकिन अगर बात की जाए जूनियर के अंदर तो यहाँ पे लगभग एक से दो क्वेश्चनों को लेकर सहमति बन रही है। तो तीन से लेकर पाँच ऐसे क्वेश्चन है प्राइमरी और जूनियर के अंदर जिन पे छात्रों को कॉमन नंबर मिल सकता है, या फिर पीएनपी चाहे तो ए और बी दो ऑप्शन को सही कर सकती है, या जो भी ऑप्शन वहाँ पर होगा। तो ऐसे में आसान भाषा में कहें प्राइमरी के अंदर तीन और जूनियर के अंदर एक या दो नंबर आप सभी के सामने कॉमन बढ़ रहे हैं, इससे ज़्यादा पीएनपी नहीं देने वाली है। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए कि Answer key कब तक जारी होगी और आपका रिजल्ट कब जारी होगा, उसके बारे में आज के कई समाचार पत्रों में जानकारियाँ दी गई हैं। जैसा कि आपको देखने के लिए मिलेगा कि यूपी टीईटी का परिणाम स्थगित हो गया है, अब चुनाव के बाद जारी किया जाएगा। यूपी टीईटी 2021 25 फरवरी को आने वाला परिणाम पूरे तरीके से स्थगित कर दिया गया है। उसी को लेकर आज के कई समाचार पत्रों में यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगा टीईटी परिणाम की नई परीक्षा की, मतलब नई परिणाम की तारीख को लेकर कि टीईटी का जो परिणाम होगा वो 10 के बाद जारी किया जाएगा। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2021 का जो परिणाम होगा वो 10 मार्च के बाद घोषित किया जाएगा। प्रदेश में चल रहे विधानसभा चुनाव के मद्देनजर स्थगित करने का जो निर्णय है वो लिया गया है। शासन में सचिव अनामिका सिंह जी के द्वारा यहाँ पे ये आदेश दिया गया है। सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी एबीसी मतलब अनिल भूषण चतुर्वेदी के द्वारा भेजे गए पत्र में लिखा हुआ था कि चुनाव के दौरान इस परिणाम को घोषित किया जाए या नहीं। तो 15 फरवरी के बाद आप सभी जानते हैं कि इस परीक्षा को कराया जाना था, मतलब हो चुकी है परीक्षा तो जो भी था, लेकिन अब ये जो परिणाम जारी होगा वो आप सभी को देखने के लिए मिलेगा 10 मार्च 2022 के बाद, उससे पहले परिणाम घोषित नहीं होगा। तो ऐसे में यहाँ से पूरे तरीके से स्पष्ट हो जाता है कि 10 मार्च के बाद ही आपकी Answer key जारी होगी और उसी के बाद आपका परिणाम जारी होगा। तीन से पाँच ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको लेकर नंबर बढ़ेंगे प्राइमरी और जूनियर के अंदर। बाकी जैसे जैसे मुझे जानकारी मिलेगी मैं आपको देता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.